नमस्कार मैं गोपाल कृष्ण ठाकूर महात्मा गांधी अंतर राष्ट्री हिंदी विश्व विद्याले वर्धा महाराष्ट्र से हूँ और आज आपके साथ आपके पाठ्यक्रम कूड 507 के विशे सिक्षार्थियों के सांस्कृतिक विकास पर समुदाय का प्रभाव पर च सिक्षार्थियों के सांस्कृतिक विकास पर समुदाय का प्रभाव जब यह अवधारना हम अपने मन में लाते हैं, विचार करते हैं, तो यहां पर दो तत्व हैं, दो अवधारनाएं हैं, जिसको प्रारंभ में ही स्पष्ट कर लेना उचित-प्रतीत होता है समुदाय, जैसा कि हम सभी जानते हैं, समुदाय, समाज, या समूह, इन सब की वधारनाएं ऐसी होती हैं, जिसके बारे में सभी व्यक्ति सहजता से, सरलता से अपने विचार व्यक्त करते हैं अगर हम शाब्दिक व्युत्पत्ति के आधार पर जाएं, तो समुदाय को अंग्रेजी भाषा में कम्यूनिटी कहते हैं, जो कौम तथा म्यूनिस दो शब्दों से मिलकर बना है कौम का अर्थ है एक साथ together तथा म्यूनिस का अर्थ है सेवा करना to serve इस परकार समुदाय का अर्थ है एक साथ सेवा करना to serve together अगर हम इसी बात को थोड़ा और व्यापक अर्थ में समझने की चेश्टा करें तो समुदाय एक निश्चित स्थान या भूभाग में रहने वाले व्यक्तियों के ऐसे समूह को कहते हैं जिसकी एक संस्कृति होती है एक जैसी जीवन प्रणाली होती है जो अपनी सभी आवश्चक्ताओं की पूर्ती समुदाय के भीतर ही पूरी कर लेते हैं इस प्रकार समुदाय के सभी सदस्यों के मन में एक वयंग भावना अर्थात अपनापन की भावना सेंस ओफ बिलॉंगिंगनेस की भावना होती है और समुदाय के प्रती आपस में सभी सदस्यों के प्रती प्रकार का निश्था भाव होता है वफादारी का भाव होता है यहां पर अगर हम देखें तो जो एक स्थापित परिभाश्चा के तोर पर लिया गया है कि एक निश इंटरनेट इन सब के प्रादुर्भाव के बाद में हुआ है अब एक जैसे समुदाय आई सीटी के प्रादुर्भाव की वजह से इंटरनेट की कनेक्टिविटी की वजह से सुदूर देशों में विश्व के कोने-कोने में अलग-अलग कोने में रहने के बावजूद भी एक दूसरे से जुड़े रह सकते हैं, इसलिए भौगोलिक भूभाग का जो तत्व है, उसे हम हटा करके भी समुदाई की अवधारना को समझ सकते हैं, एक जैसी संस्कृति का होना, एक जैसी जीवन प्रणाली का होना, और common interest, एक जैसी जीवन में एक जैसे लक्ष का होना, यह बड़ा ही महत्वपूर्ण होता है, हम इस प्रकार इसे समझ सकते हैं, जैसे सिक्षकों का समुदाई होता है, वकीलों का समुदाई होता है, डॉक्टर्स का समुदाई होता है, या फिर कुछ धार्मिक आधार पर, धार्मिक मान्यताओं के आधार पर भी समुदाई का वरगी करण होता है तो जब हम सिक्षार्थियों के बालकों के व्यक्तित्व पर सांस्कृतिक विकास उनका जो होता है व्यक्तित्व के कई पहलू होते हैं शारेरिक विकास है मानसिक विकास है बौधिक विकास है उसी तरह से सांस्कृतिक विकास है तो जब हम सांस्कृतिक विकास की बात करते हैं और समुदाय का क्या प्रभाव उस पर पढ़ता है तो इस के बारे में आगे चर्चा करने से पहले एक बार संस्कृती की अवधारना को स्पष्ट कर लेना भी समीचीन प्रतीत होता है उचित प्रतीत होता है यूँ तो कई सारी पारिभाशिक शब्द प्रतावलिया हैं, परिभाशाएं हैं जिनके माध्यम से संस्कृती शब्द को स्पष्ट किया जाता है हम यहां इसे इस तरह से देख सकते हैं कि संस्कृती जीवन जीने की एक विधी होती है जैसा कि जो भोजन हम खाते हैं, जिस प्रकार खाते हैं, जो कपड़े हम पहनत हैं जो भाशा हम बोलते हैं जिस उपासना पध्धति को हम अपनाते हैं पुजा पाठ करना या फिर मस्जिद में जाना मंदिर में जाना गिर्जा घर में जाना अलग-अलग पध्धतियां होती हैं हमारी उपासना की ये सभी हमारी संस्कृति के द्यों तक होते हैं संस्कृत दर असल उस विधी का प्रतीक है जिसके आधार पर हम सोचते हैं, हम कार्य करते हैं, इसमें वे सभी अमूर्त, अभहौतिक, इंटांजिबल, भाव और विचार भी सम्मिलित हैं, जो हम एक परिवार और समाज के सदस्य होने के नाते उत्तराधिकार में प्राप्त करते हैं. सभी संस्कृती के प्रकट पक्ष होते हैं. यद्यपी संस्कृती में रीति रिवाज, परमपराएं, पर्व, जीने के तौर तरीके और जीवन के विभिन पक्षों पर व्यक्ति विशेश का अपना दृष्टिकून भी सम्मिलित होता है. संस्कृती मानव जनित मानसिक परियावरण से संबंध रखती है. अगर हम इन सब बातों को देखें, इनके निचोड में जाएं, तो यह मानव जनित जो मानसिक परियावरण है, जिसमें सभी अभावतिक अमूर्त उत्पाद एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को प्रदान किये जाते हैं, हस्तांतरित किये जाते हैं. संस्कृती में मनुष्यों द्वारा प्राप्त सभी आंतरिक और बाह्य व्यभारों के तरीके समाहित होते हैं. ये चिन्धों द्वारा भी हस्तानांतरित किये जा सकते हैं, जिनमें मानव समुहों की विशेष्ट उपलभधिया भी अन्तरनिहित होती है संस्कृति किसी समाज के वे सुक्षम संसकार है जिसके माध्यम से लोग परस पर संप्रेशन करते हैं विचार विमर्ष करते हैं विचार विनिम Yay करते हैं और जीवन के विशे में अपनी अभिवरत्ययों और ज्ञान को दिशा देते हैं संस्कृति के बारे में अगर हम और चर्चा करना चाहें तो संस्कृति हमारे जीने और सोचने की विधी में हमारी अंतस्थस्थ प्रकृति की अभिव्यक्ति है या हमारे साहित्य में, धार्मिक कारियों में मनोरंजन में आनंद प्राप्त करने के अन्य तरीकों में भी परिलक्षित होती है, देखी जा सकती है संस्कृति के दो भिन उपविवाग कहे जा सकते हैं एक तो भौतिक पक्ष इसका होता है और दूसरा अभौतिक होता है भौतिक तो वह पक्ष होता है जो tangible होता है, जो प्रत्यक्ष होता है जिसे हम अपने समवेदी ग्रंधों से अनुभूत करते हैं भौतिक संस्कृती को सभ्यता भी कहते हैं, वो हमारे जीवन के भौतिक पक्षों से इस प्रकार संबन्धित होते हैं उदारण के तौर पर जैसे हमारी वेश भूशा, भोजन, घरेलू, सामान, जिन चीजों को हम अपने जीवन में व्याभार में लाते हैं, ये सभी हमारे संस्कृति के भौतिक पक्ष कहलाते हैं, वहीं अभौतिक संस्कृति का संबंध हमारे विचारों, आदर्शों, भावन और विश्वासों से है, हमारी आस्था की पध्धती से है, हम जिसमें विश्वास रखते हैं, उन चीजों से है, अब जब ये सारी विश्ष्टताओं की बात हमने की, तो निश्चित रूप से ये विश्व बहुत ही व्यापक है, विशाल है, इबन अपना देश भी बहु इसका जो सामाजिक विविधता है, इस देश में, तो एक समाज से, दूसरे समाज, एक देश से, दूसरे में संस्कृती की ये जो विशेशताएं होती हैं, ये बदलती रहती हैं, उधारण के लिए हमारे अभिवादन की विधियों में, जैसे हम अगर किसी अपने से प्रक्ष से मिलते हैं, तो नमस्ते, नमस्कार, प्रणाम, या फिर चरण असपर्स करके, या हाथ मिला करके, या सलम वलेकुम, जो भी या गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग कहते हैं, ये सारी हमारे विधियां अभिवाधन की होती हैं, इसी प्रकार वानव जीवन के और अन्य विवहार की भी हमारी अलग-अलग विशिष्ट विधियां होती हैं, तो हम अगर देखें, तो हमारे अभिवाधन की विधियों में, हमारे वस्त्रों में, खाने की आदतों में, पारिवारिक संबंधों में, सामाजिक, धार्मिक रित रिवाजों और मान्यताओं में अपने देश की जो परिपाटी है उसको अगर हम तुलना करें पस्चिमी देशों से या मध्यपूर्वी देशों से या विश्व के किसी भी अन्य देशों से अगर हम तुलना करें तो हम पाते हैं कि भिन्नता होती है सच कहें, तो किसी भी देश के लोग अपनी विशिष्ट सांस्कृतिक परंपराओं के द्वारा ही पहचाने जाते हैं आप अपने देश में भी पाएंगे, अगर हम पंजाब चले जाएं तो वहाँ पर लोगों के कपड़े पहनने का तरीका अगर हम पूर्वोत्तर प्रांतों में जाएं, मनिपूर, मिजोरम, नागालेंड, वहाँ के लोगों के खाने पीने का, कपड़े पहनने का तरीका और वहीं तामिल नाडू, केरल यहां चले जाएं, तो उनके खाने पिने या कपड़े पहनने के तौर तरीके में भी काफी अंतर होता है। दरसल यह सारी चीजें जो सांस्कृतिक तत्व हैं, समाज की विशिष्टताएं हैं, इन सब को संग्रक्षित भी किया जाता है और आगे हस्तांतरित भी किया जाता है। कैसे? तो संस्कृति का विकास एक सामाजिक अथवाराष्ट्री ये संदर्व में होने वाली एतिहासिक एवं ज्ञान संबंधी प्रक्रिया वा प्रगति पर आधारित होता है। अब समुदाय और संस्कृति की अवधारना पर हमने थोड़ी चर्चा की और जैसा कि हमने अभी चर्चा की कि यह आगे की फीड़ी में हस्तांतरित भी किया जाता है संस्कृतिक के तत्वों को, संस अपने विद्यालेयों के मार्धियम से संचालित करता है। तो हम देखें कि राष्ट्रिय सिक्षा नीती 1986 और इसके प्रोग्राम ओफ आक्शन 1992 में बच्चों के व्यक्तित्व के विकास एवं उनमें अंतर्निहित संभावनाओं की पहचान कर उन्हें संवर्धित करने के लिए सिक्षा के सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य पर बल दिया गया है। अब यह सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य जो होता है तो इसको हम सिक्षा से जोड़ करके जब देखते हैं तो हम पाते हैं कि समुदाय की स्थानी लोक कथाएं होती हैं, उनके लोक संगीत होते हैं, ल सीखने की अपार संभावनाएं होती हैं समुदाय के सदस्यों के साथ सिक्षक वह सिक्षार्थियों को अगर अवसर मिले तो उनके साथ अंतख्रिया करने से इंटराक्शन करने से उनके साथ अपने अनुभवों को साजा करने के माध्यम से व्यक्ति बहुत कुछ स्वेंग ही सीख सकता है शिक्षार्थी के संस्कृतिक विकास में समुदाय की भूमी का अठ्यंत महत्वपूर्ण होती है स्थानी ये संस्कृति का अध्ययन यदि बारिकी के साथ सुक्ष मस्तर पर किया जाए तो संस्थागत ग्यान की बहुत ही सुद्रढ बुनियाद स्थापित हो सकती है मैं उदारन के तौर पर एक उलेख करना चाहूंगा जैसे की एक काला हांडी में बच्चियों के एक खेलने कूदने की एक विधी होती है जिसमें कि वो आपस में जब खेलती हैं तो एक तूसरे से वो स्थानिये मचलियों के नाम स्थानिये फसलों के नाम पूछती है एक पूछती है दूसरी बताती है वह है उनके खेलकूद का एक तरीका होता है अब देखिए यह सांसकृतिक तत्व है समाज की परंपरा समुदाय की परंपरा में अंतर नहित है खेल कूद का तौर तरीका लेकिन इससे सीखने की कितनी रोचक विधी अपनाई जा सकती है विद्यालई वातावरण में भी कि अगर इसके माध्यम से बच्चों को खेल खेल है और बच्चों के लिए यह बिल्कुल ही उबावू प्रक्रिया नहीं होगी बलकि पूरी रुच्च के साथ बच्चे फसलों के नाम प्रकृतिके में उपस्थित पेड़ पौधों के नाम मचलियों के अन्यजीव जन्तूओं के नाम इन सब को बच्चे सहस्ता से सीख सक में जो अपार सेक्षिक संभावनाय अंतरनहित होती हैं इसका उपयोग सिक्षन अधिगम प्रक्रिया को रोचक और आनंददाई बनाने के लिए कैसे किया जाई है चाहें सिक्षक तो बड़े ही आराम से बहुत ही सहस्ता से बच्चों को ज्यान प्राप्त करने के ज्यान क स्रिजन करने के अवसर प्रदान कर सकते हैं हम सभी जानते हैं कि हमारे देश में जितने भी पर्वत्योहार मनाये जाते हैं लोरी है होली है दीवाली है दशहरा है या फिर ईद है क्रिसमस है इन सब का हमारे देश के बदलते मौसम से हमारे यहां उपजाये जाने वाले फस लोहरी का त्योहार है एक फसल जब तयार होती है तो फिर उस पर उसके अंत में इस त्योहार का आयोजन होता है उसी प्रकार से अन्या आप सभी जानते हैं तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण है कि परवत्योहार मनाने की परंपरा को लोक जीवन के साथ के जो उनके संबंध है उसके सेख्षिक महत्व को सिख्षक समझाए। स्थानिय खेल एवं उनके माध्यम से विभिन जानकारियों को संगरक्षित करने एवं जजान को विकसित करने की कई अनूठी विधिया हैं जिसको गढ़ा जा सकता है, जिसका प्रयोग किया जा सकता है और बच्चों के सिक्ष शिक्षकों के सिक्षण अधिगम सीखने के अनुभव को अत्यधिक रोचक बनाया जा सकता है। इसके लिए बहुत सी हम सब के मन में कई अपुष्ट अवधारनाएं, पूर्वधारनाएं होती हैं, कई मित्स होते हैं, कल्पित अवधारनाएं होते हैं यह भी एक साबधानी बरतनी की जरूरत है कि सिक्षक उन मिथक मित्स आदी से थोड़ा बचे और सिक्षार्थियों को यथार्थ का बोध करने में भावी जीवन के लिए आवश्यक ज्ञान एवं कौशल प्राप्त करने में सहायता प्रदान करें इसके लिए यह बहुत आवश्यक है अपेक्षित प्रयत्न क्या क्या किये जाएं इस पर भी थोड़ा सोचा जाए तो यह है कि विद्यालई क्रियाकलापों में पढ़ने के अलावे जो कक्षागत सिक्षान अधिगम की प्रक्रिया होती है इसके अलावे खेलकूद या अन उने परिवार में बड़े होते होते सांस्कृतिक जो विभिन गतिविधिया होती है उसको सहजता से आत्मसात किये होते हैं कर रहे होते हैं और अगर विद्याले में भी उनक्रियाकलापों को स्थान दिया जाए तो बच्चों को अपने समुदाय की संस्कृति को अपने सम बाबकों को समुदाईक जो अच्छे लोग हैं नित्रतो परदान करते हैं उनको निमंत्रत किया जा सकता है उनके विचारों को सुना जा सकता है उनसे संस्कृति के इतिहास के परंपराओं के बारे में जाना जा सकता है इसके अतिरिक्त सिक्षार्थियों को स्थानिय समुद सिक्षकों को की स्थानिय समुदाय में ब्रह्मन की व्यवस्था करवाएं, उन्हें स्थानिय समुदाय के इतिहास, उनकी संस्कृती, परंपराएं, शिल्प, कला, आदिसे संबंधित, सूचनाएं, प्रदान करें। को जोडने का भी अनुभव प्रदान करना चाहिए। काफी मेहत्वपूर्ण होती हैं, और जो बेस्ट प्रेक्टिसेज होती हैं, सर्वोत्तम प्रथायें होती हैं, उन्हें प्रसारित करने हेटू, समुचित उपाए करें ये सारे कारिय हम सब अगर करें तो हम पाते हैं कि विद्याले और समुदाय के मध्य एक इंटरफेस बना करके अंतरफलक बना करके वर्तमान संदर्भ में पारंपरिक संस्कृति को पुनर जीवित करने में हम मदद कर सकते हैं दर असल ये जो हमारे सांस्कृतिक तत्व होते हैं यह सिक्षार्थियों के व्यक्तित्व को पूर्णत्व प्रदान करते हैं हम सभी एक व्यक्ति के तौर पर जब बड़े होते हैं तो अपने आपको अपनी प्रिष्ठ भूमी से जिस सामाजिक सामुदाइक प्रिष्ठ भूमी से आते हैं उससे जोड़ करके देखते हैं हमारी पहचान होती है हमारा समुदाइ हमारी पहचान होती है हमारे समाज की प्रिष्ठ भूमी जिस प्रकार हम अपने नाम के साथ सरनेम लगाते हैं परिवार के जो सरनेम लगाने की परिपाटी है तो परिवार के साथ हम अपने आपको identify करते हैं, हम पहचानते हैं, हम अपने व्यक्तित्व को उससे जोड़ करके देखते हैं, उसी प्रकार अपने समुदाई से भी हम अपने आपको जोड़ करके देखते हैं, अपने समाज से भी जोड़ करके देखते हैं, अपने देश से अपने व्यक्तित्व को अपनी जो व्यक्तिक पहचान है उसको जोड करके देखते हैं, तो इसमें यहां बड़ा ही आवश्यक है कि हम isolation में compartmentalized education ना प्राप्त करें, ना अपने सिक्षार्थियों को compartmentalized education, बिल्कुल जो watertight compartmentalized education होती है, यानि कि मतलब बिल्कुल एक चीज हम कर रहे हैं, एक विशय को पढ़ रहे हैं, तो उससे इतर और किसी चीज का ग्यान ही नहीं है, दुर्भाग्य से आज कल के विद्यालईई परिवेश में हम सब अगर थोड़ा गौर करें, तो हम पाते हैं कि हमारे जो बच्चे हैं, हमारी भावी पीड़ी के लोग हैं, उन्हें अगर हम अपने जो उनके जीवन काल में नहीं रहे वो महापुरुष गण, और अगर हम उनके बारे में पूछें, तो हम पाते हैं कि उन्हें उनका भी ग्यान बहुत सारे संदर्भों में नहीं होता है, कई बार तो ऐसा होता है कि आप नोट दीजिए उस पर महात्मा गांधी की तस्वीर है और उनके बारे में पूछिए तो बहुत से बच्चे वो भी बता पाने में असमर्थ होते हैं, तो यह एक बड़ी ही चिंतनी एस्थती है कि हमारी अगली पीढ़ी ऐसे नाविकसी तो हो कम से कम, यह बड़ा ही महत्वपूर्ण है कि जो हमारी भावी पीढ़ी है, हमारी अगली पीढ़ी है, हमारे देश के, हमारे समाज के भावी नागरिक हैं, वे सभी हमारे समाज के बारे में, हमारे समुदाय के बारे में, हमारी संस्कृती के बारे में, उसके इतिहास के बारे में, हमारे समुदाय ने अपने आपको, अपने अस्तित्व को बचाए रखने में, वो आगे विकसित होने में जितना भी कुछ प्रयत्न किया है, उसके बा जिन तत्वों के मार्ध्यम से समुचित सिक्षा प्रदान की जा सकती है, हमारे जो सिक्षार्थी हैं, हमारी अगली पीड़ी के जो बच्चे हैं, उन सब के व्यक्तित्व को सजाया जा सकता है, सवारा जा सकता है, और इन सब के लिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण है कि हम वो सारे उद्यम करें वो सारे उपक्रम करें जो की हमारे सिक्षार्थियों को उनकी संस्कृति को जानने में मदद कर सके उनके व्यक्तित्व का समग्र वसंतुलित विकास हो सके उनमें हर समुदाई की कुछ विसिष्टताएं होती हैं उनमें सहनुभूती की भावना विकसित हो सहनशीलता की भावना विकसित हो समाज सेवा एवं त्याग आदे अनेक सामाजिक गुणाओं का विकास हो सके वे भविश्य में सकारात गुनों से युक्त होकर देश वो समाज के विकास में अपना सार्थक योगदान कर सकें यह बहुत ही महत्वपूर्ण है हम सभी पढ़ते आए हैं पढ़ाते आए हैं परोपकाराय फलंति व्रिक्षाह परोपकाराय बहंति नद्याह परोपकाराय दुहंति गावः परोपकारार्थम इदम शरीरम अर्थात इसके माध्यम से हम यह कहते हैं कि यह जीवन जो है यह परोपकार के लिए बना हुआ है जिस प्रकार विक्ष में फल होते हैं परोपकार के लिए, नदियां बहती हैं, जल देती हैं मनुष्यों को परोपकार के लिए, गाएं दूद देती हैं, यह सारा जो उपक्रम है, यह समाज है, यह शरीर है, यह मानव जीवन है, यह परोपकार के लिए है, यह एक गुन है, एक तत्व है जिसकी चर्चा में कर रहा हूँ, ऐसे अनेक तत्व हमारी संस्कृती में हैं, हमारे समाज में, हमारे समुदाय में होते हैं, जिनको हम समुचित तरीके से सिक्षा की प्रक्रिया के माध्यम से अगली पीड़ी में विकसित कर सकते हैं, हस्तान तरित कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।